नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे इस विशेष कार्यक्रम स्वस्थ विचार में। मैं हूं आपके साथ आपका साथी विकास। दर्शकों, आयुर्वेद एक ऐसी चिकित्सा पद्धति है जिसके माध्यम से कई वर्षों पुराना रोग भी, यानी पुराने से पुराना रोग भी जड़ से दूर हो सकता है। केवल रोग को दबाना या रोग को केवल स्थायी करना ही काम नहीं है आयुर्वेद का। आयुर्वेद का काम है रोग को जड़ से समाप्त करना, ताकि रोग दोबारा आपके शरीर में उत्पन्न ना हो पाए, और साथ ही साथ आपके शरीर को, आपके स्वास्थ्य को कैसे बेहतर किया जा सकता है, कैसे प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत किया जा सकता है ताकि किसी भी प्रकार का अनवांछनीय रोग आपके शरीर में उत्पन्न हो ही ना पाए। कैसे आप अपने आप को सुरक्षा घेरे में रख सकते हैं, आप अपना और अपने परिवार का ख्याल कैसे रख सकते हैं, वो सारी जानकारी आपको इस कार्यक्रम के माध्यम से दी जाती है। और इस कार्यक्रम के माध्यम से हमारा ये सतत प्रयास रहता है, आपके अंदर जागरूकता उत्पन्न करते हैं ताकि आप अपने खान-पान में सुधार लेकर आएं, अपनी दिनचर्या को व्यवस्थित करें। दिनचर्या यदि आपकी अच्छी और सुव्यवस्थित रहेगी तो आप अपने दायित्वों की पूर्ति भी आसानी से कर पाएंगे और साथ ही साथ अपने आप को आप बलिष्ठ और मजबूत रख सकते हैं। और इन सभी विषयों में हमारा मार्गदर्शन करते हैं जाने माने आयुर्वेद के ज्ञाता गायत्री सिद्ध पंडित श्री लक्ष्मण दास रतन भारद्वाज जी। चलिए सबसे पहले गुरु जी का स्वागत करते हैं, कार्यक्रम की शुरुआत करेंगे। नमस्कार गुरु जी।
नमस्कार।
दर्शकों, गुरु जी का आगमन हो चुका है हमारे इस कार्यक्रम में और आप सभी से मैं यही अनुरोध करूंगा कि जब भी आप इस कार्यक्रम को देखने बैठें तो कॉपी और पेन लेकर ज़रूर बैठा करें। जो भी नुस्खे, जो भी उपचार आपको बताए जाएं उनको आप लिख ज़रूर लें, क्योंकि इस कार्यक्रम में रोज़ाना कुछ ऐसे नुस्खे, कुछ ऐसे उपचारों से आपको अवगत कराया जाता है जो आपके लिए रामबाण उपचार का काम करते हैं। लेकिन उनकी सही जानकारी, सही प्रक्रिया आपको पता होनी चाहिए, आपके जहन में वो उपचार, अ, रहने चाहिए। इसी वजह से आप अपने आप को हर प्रकार के रोगों से दूर रख सकते हैं। तो ज़्यादा देर ना करते हुए शुरू करते हैं आज के इस नए विषय पर चर्चा। गुरुजी, आज के इस अंक में हम बात करने जा रहे हैं पुरुषों के बारे में। अक्सर पुरुषों को एक ऐसी समस्या होती है धात से संबंधित, जिसकी वजह से वो, अ, परेशान भी रहते हैं, डिप्रेशन में भी रह सकते हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि किसी को बता नहीं पाते हैं। यानी पेशाब में जो धात गिरती है वो किस तरीके का रोग कहलाया जाता है और जब वो रोग हो जाता है तो कैसे शरीर, हष्ट-पुष्ट शरीर एक कमजोर शरीर के तौर पर उभर आता है।
देखिए, धात दो कारणों से गिरती है पेशाब में।
अच्छा।
पहला कारण तो है कि यदि आपने हाथ मैथुन किया है तो आपको धातु पेशाब में आ जाएगी, उसको कोई नहीं रोक सकता।
जी। जी।
और दूसरा कारण है कि यदि आपने चौदह पंद्रह साल की उम्र में जैसे ही आपका वीर्य बढ़ने लगा, उसी टाइम आपने अपनी से बड़ी औरत के साथ संभोग करना शुरू कर दिया, तो भी आपके रोग लंबे हाथों से लेता है।
जी।
और इसका इलाज आज पूरे संसार के अंदर बड़े बड़े होल्डिंग लगे, इनके पास भी नहीं है।
जी।
इनकी दवाइयों से जब आदमी बिल्कुल कंडम हो जाता है, मेरे पास आता है, फिर यहाँ पे जब उसको बताया जाता है कि आपने ये चीज़ गलत खा ली, तो पछताते पछताने के अलावा उनको कुछ मिलता नहीं। फिर दवाई दे के उनको ठीक किया जाता है, परंतु उसमें ठीक करने में कम से कम छः महीने लगते हैं। जब भी किसी को पेशाब में धातु गिरना शुरू हो जाए तो सबसे पहले तो उसको अपने खान पान पे ध्यान देना। अकेला एक नाज नहीं खाना, पाँच या सात नाज इकट्ठे करके और उसमें पचास ग्राम अजवाइन भून के, सौ ग्राम तिल भून के उस आटे को पिसाना और आटे को छानना नहीं। इस आटे की रोटी खाएं परंतु ताज़ी ताज़ी, और दाल सब्जी जो भी खाएं उसको छिलना नहीं, दाल धुली हुई नहीं लेनी, बल्कि मूंग या मोठ की दाल लें तो सोने पे सुहागा। उसमें रोटी चूर के खानी है, मसल के खानी है, ग्राहियाँ नहीं खानी। और खाना खाते समय दो गिलास गर्म पानी, लहसुन प्याज अदरक का रस मिला के पीना अति आवश्यक है ताकि आपकी पाचन शक्ति पूरा काम करे। लहसुन प्याज अदरक यदि आप खाने के साथ खा रहे हैं तो आपकी पाचन शक्ति ऐसे काम करेगी जैसे जलती अग्नि में घी डाल के अग्नि और तेज जलती है, ऐसे आपकी पाचन शक्ति तेज़ी से काम करती है। परंतु जो मेरे पास नहीं आ सकता नाड़ी परीक्षण के लिए और अभी ताज़ा रोग है, तो उनके लिए आप अपने घर में ही खुद दवाई बना सकते हैं। एक किलो हल्दी बिल्कुल कपड़ छान करके ले ले और इसको चार किलो पानी में उबालना है। चार किलो पानी में जो उबालना है, या तो आपके पास मिट्टी का बर्तन हो या पीतल का कलईदार बर्तन हो, उसमें उबालना है, कहीं अमोनियम के बर्तन में नहीं इसको उबालना। जब एक उबाली पानी ले ले तो उसको नीचे उतार ले और कपड़े से छान ले। अब इस पानी को बिल्कुल ठंडा होने दें। अब इसके अंदर आप दो लीटर शहद मिला दें।
और शहद इसके अंदर डाल के इसको अच्छी तरह फांट ले। यदि शहद ऐसे डाल दिया और इसको फांटा नहीं तो शहद तो नीचे ऐसे बैठा है जैसे पानी में पत्थर बैठता है। क्योंकि शहद के अंदर विशेषता है, किसी भी लिक्विड में इसको डाला जाए तो उसमें जिस बर्तन में है उसके पैंदे में जाके बैठ जाता, घुलता नहीं है। जब उस पानी में अच्छी तरह फांट के आपने घोल दिया तो आप इसको बोतलों में रख लो अब भर के। अब बोतल में से हर रोज़ सुबह खाली पेट 20 ग्राम ये अर्क लिया जो हल्दी और शहद का बनाया आपने, इसको पिया और ऊपर से एक गिलास गाय का दूध या बकरी का या सोयाबीन का दूध पी लिया। परंतु दूध का टेम्परेचर 15 से 18 डिग्री नहीं होना चाहिए और दूध के अंदर भी आपने शहद मिला के लेना है। कहीं दूध में चीनी मिलानी नहीं तो उल्टा नाश होगा। अब जो आपकी धात जा रही थी पेशाब में, ये तो आपकी हफ्ते में बंद हो जाएगी, परंतु जो आपने ये 4 लीटर पानी में उबाल के 2 लीटर शहद मिलाया, 6 लीटर हो गया, ये आपकी साल से ऊपर दवाई चलेगी। एक टाइम में 20 ग्राम से ज़्यादा नहीं लेनी। 20 ग्राम आपने सुबह लेनी है खाली पेट, 20 ग्राम को रात को सोते समय लेनी है और लेनी गाय के दूध से या बकरी के दूध से या सोयाबीन के दूध से, भैंस के दूध या डेयरी के दूध से नहीं लेनी, इतना ध्यान रखना। फिर आगे खान पान पे ध्यान रखना कि दिन का खाना आप सूर्य उदय होने के बाद और 10 बजे से पहले पहले खा लें। खाना खाते समय 2 गिलास गर्म पानी लहसुन प्याज अदरक का रस मिला के पिए। उसका तरीका है कि 2-4 गिराई खाना खाया, 2 घुट पानी पिया, 2-4 गिराई खाना खाया, 2 घुट पानी पिया। पानी पीने में खाना खाने में आप 1 घंटा लगाते हैं तो आपका रोग ऐसे समाप्त होगा जैसे कूड़े करकट के ढेर को माचिस की तिल्ली जला के समाप्त करती है। अब इसके बीच में आपने मीट, अंडा, चाय, कॉफ़ी, चीनी, इनका प्रयोग बिल्कुल नहीं करना। ब्रेड, बिस्कुट, परांठा, तली हुई चीज़ें, मैदे की चीज़ें कोई नहीं खानी। पानी हमेशा हल्का गर्म पीना, उसमें लहसुन प्याज अदरक का रस मिला के पीना। खाना खाते समय 2 गिलास गर्म पानी पीना जिसमें भी लहसुन प्याज अदरक का रस मिलाना। दिन का खाना खाने के बाद दातन कूड़ा करके 5 मिनट के लिए आप वज्रासन बैठे, फिर उसके बाद 10 मिनट घूम करके आप 20 मिनट के लिए शवासन लेट जाएं।
फिर पाँच मिनट के लिए बाईं साइड करवट लें, तीन मिनट के लिए दाईं साइड करवट लें। फिर उसके बाद आप उठ के जो भी काम करना उसको करें। आपके शरीर में इतनी फुर्तीलापन आएगा, चुस्ती आएगी, जैसे आप आठ घंटे की निंद्रा पूरी करके उठे। परंतु अब एक बात का ध्यान रखना कि थोड़ी देर बाद कोई चीज़ सामने दिखाई पड़ी तो मुंह में मत डालना, क्योंकि ये रोग ज़्यादातर उन्हीं को सताता है जिनका मुंह हमेशा पशुओं के भांति चलता रहता है। और जो नियम से खाना खाते हैं, नियम से रहते हैं, उनको कभी कोई रोग होता ही नहीं। अब इसमें मर्दों को धात और औरतों को लकोरिया। अब बड़े अफसोस की बात है कि आठ साल की लड़की को भी यही रोग हो गया लकोरिए का। उसको तो बेचारी को कोई समझ ही नहीं थी क्या हुआ क्या नहीं, परंतु उसका होने का मेन मकसद था कि फ्रिज में रख के जो आइसक्रीम जमा के खाती थी, वो उसने उसका सर्वनाश किया। Ice cream, kulfi, burger, pizza, momo, bread, biscuit, Pepsi, Limca, बाज़ारों में जो नमकीन लिफाफों में आता है, ये ये इन रोगों को बढ़ाने के लिए एक किस्म का अमृत है। आप जितने इन चीज़ों से दूर रहेंगे उतने सुखी रहेंगे, जितने इनकी तरफ भागेंगे उतने दुखी होंगे। आज बच्चा बूढ़ा जवान कोई भी है, किसी का पेट नॉर्मल नहीं है। तो इसका मेन कारण है आपकी चीनी, आपका मशीन का आटा और बेटैमा खाना, खाना खाते समय पानी न पीना, पानी पीना खाना खाने के घंटे डेढ़ घंटे बाद, यहाँ से रोगों को बढ़ोतरी मिल रही है। यदि खाना खाते समय दो गिलास गर्म पानी लहसुन प्याज अदरक का रस मिला के आप पीते हैं तो मैं दावे से कह सकता हूँ जब तक आपके शरीर के अंदर सांस है तब तक आपको किसी डॉक्टर हकीम के पास जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि लीवर आपका पूरा काम कर रहा है, पैंक्री इंसुलिन बना रही है, पित्ते में तेजाब नॉर्मल है, गुर्दे उसको खाए पिए को अच्छा फिल्टर कर रहे हैं, तिल्ली बनाए हुए खून को स्वीकार करके दिल को दे रही है और दिल पूरे शरीर को दे के रोग ही नहीं पैदा होने देता।
जी।
जितने भी शरीर के रोग हैं ये सब आपके लीवर से हैं।
जब लीवर में गड़बड़ी होगी, लीवर पचाएगा नहीं तो पैंक्रियास इंसुलिन नहीं बनाएगी। पैंक्रियास इंसुलिन नहीं बनाएगी, आप इंसुलिन या शुगर फ्री गोलियाँ खाना शुरू करेंगे, उसका साइड साइड इफेक्ट पड़ेगा कि आपको पैंतीस चालीस साल की उम्र में ही शरीर में इतना बुढ़ापा आ जाएगा जैसे आप अस्सी साल के हो। तो अपनी उम्र को बढ़ाने के लिए और शरीर की रक्षा करने के लिए थोड़ा जी पे कंट्रोल करना ही पड़ेगा। जो भी ये चीज़ें खाने वाले हैं, जितनी आप चाट ज़्यादा खाएंगे उतने ही आप ज़्यादा दुखी होंगे। हफ्ता दस दिन में एक बार खा ली तो उससे इतना नुकसान नहीं होता। जब एक से दूसरी बार खाएंगे तो अंदर जाके लीवर पे ऐसे बैठती है जैसे पानी में पत्थर बैठता, फिर रोगों की भरमार होती है।
हाँ, मेरा नाम मगन चंद यादव, मैं आगरा का निवासी हूँ और काफ़ी दिन से मैं मतलब पेट की बीमारी और डायबिटीज़ और, और उसके अन्य व्यवस्थाएं जो मेरे शरीर की बिगड़ी हुई थी, मैं अंग्रेज़ी दवाई करते करते थक गया। करीबन 10 साल से मैं इस रोग को भुगत रहा था। आखिर में टीवी के माध्यम से मुझे स्वामी जी का पता चला, उसके बारे में फिर मैं यहाँ आया। जब उन्होंने नब्ज़ देखा, मुझे बताया कि ये ये परेशानी है और इस निचले हिस्से को क्यों नहीं ठीक करते हो, तो मैं हिसाब में इसी इसी आशा से आपकी शरण में आया हूँ और मैंने दवा ली और मुझे काफ़ी फ़ायदा हुआ।
मैं बिलासपुर से आया हूँ। मेरा नाम है विजय कुमार तिवारी। मेरा एक तकलीफ़ था जिसे बाबा का टीवी में देख के मैं यहाँ आया। मेरे को एक तो शुगर था और मस्तक दर्द होता था, मस्तक गर्म हो जाता था। आके एक माह का दवा लेके गया था। दवा लेने के बाद मेरे को करीब करीब पूर्णतया ठीक लगने लगा। आज फिर से एक बार जांच कराने यहाँ आया हूँ मैं और कुछ दिन का दवा लेके जा रहा हूँ। बाबा बोले हैं कि अब आपको आने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा।
फिलहाल आगे बढ़ते हैं कार्यक्रम में और जो दर्शक हमारे साथ जुड़े हुए हैं लाइन पर, आइए उनसे बात करते हैं। हेलो,
हेलो,
नमस्कार,
नमस्कार।
क्या शुभ नाम है आपका?
महेंद्र प्रसाद यादव।
महेंद्र जी, कहाँ से बात कर रहे हैं आप?
हम झारखंड से बात कर रहे हैं।
बिल्कुल, गुरुजी आपको सुन रहे हैं, पूछिए क्या सवाल है आपका?
मेरा सवाल है
जी बताइए।
कान जो है ना आवाज करता है, भैं भैं करता है, साँय साँय करता है, और कभी कभी जब बजने लगता है तो कम सुनाई देता है।
जी
देखो बेटा, इसका पूरे संसार के अंदर मेडिकल साइंस में तो इसका उपचार है नहीं।
मेरे पास इसका उपचार है, परंतु उपचार तभी होगा जब आप बुधवार छोड़कर गुरुवार से लेकर मंगलवार के बीच में मेरे आश्रम में आएंगे। जिस दिन आना उस दिन रात्रि दस बजे तक खा पी के दातन कूड़ा करके बड़ी इलायची मुंह में रख के चूसते रहना। सुबह नौ से दस के अंदर अपना नामकरण कराना। दस से बारह मैं नाड़ी परीक्षण करूंगा। नाड़ी परीक्षण में पैर के तलुए से सिर के बाल तक की M R I, C T scan, x-ray, ultrasound, E C G, sonography सब कुछ पाँच सेकंड में हो जाएंगे। उसमें जो भी कमियां शरीर के अंदर पाई जाएंगी दवाइयाँ दी जाएंगी। दवाइयाँ खाने की हैं, दवाइयाँ पीने की हैं, मालिश करने के तेल हैं, आँख में, नाक में, कान में डालने की दवाइयाँ हैं। जब आप कान में दवाई डालेंगे और उसके पंद्रह मिनट बाद कान को साफ करेंगे तो उसके अंदर से काफ़ी कचरा निकलेगा, क्योंकि नज़ला जब कान के अंदर सूख जाता है तो भैं भैं सैं सैं वो आ जाती है। और इसका उपचार आज पूरे संसार के अंदर मेडिकल साइंस के पास तो नहीं है, परंतु मेरे पास हर एक रोग ऐसे समाप्त होता है जैसे कूड़े करकट के ढेर को माचिस की जल, तिल्ली जला के समाप्त करती है। क्योंकि मुझे दस हज़ार जड़ी बूटियों की पहचान है जिनसे मैं उपचार करता हूँ। और यहाँ पे आके रोगी को मुंह से नहीं बोलना पड़ता, ना कागज़ पत्तर लाना पड़ता कि मुझे तकलीफ़ है। यहाँ का नियम है कि जिस दिन आना उस दिन बुधवार नहीं होना चाहिए, गुरुवार से लेकर मंगलवार के बीच में आना। जिस दिन आना उस दिन रात्रि दस बजे तक खा पी के दातन कूड़ा करके बड़ी इलायची मुंह में रख के चूसते रहना। सुबह नौ से दस के अंदर अपना नामकरण कराना। दस से बारह मैं नाड़ी परीक्षण करता हूँ। नाड़ी परीक्षण में पैर के तलुए से सिर के बाल तक की M R I, C T scan, x-ray, ultrasound, E C G, sonography सब कुछ पाँच सेकंड में हो जाता है। उसमें जो भी कमी शरीर में पाई जाती है वो सब दवाइयाँ दी जाती हैं। यदि दवाइयाँ नियम से लेते हैं तो पहले दिन बीस परसेंट आराम भी मिल जाता है।
तो बिल्कुल आपकी जो समस्या है, जो परेशानी है, उसके लिए गुरुजी ने आपको सलाह दी है कि आपका ये जो रोग है ये नज़ले की वजह से उत्पन्न हुआ है और सही समय पर ध्यान न दे पाने की वजह से ही आपके इस समस्या ने रोग का रूप ले लिया है। तो अब आप इस रोग को यदि जड़ से ख़त्म करना चाहते हैं तो बिल्कुल उपलब्ध है स्वस्थ विचार आश्रम में हर प्रकार के उपचार। तो जल्द से जल्द आप स्वस्थ विचार आश्रम आने का प्रयास करें और ध्यान रखिएगा, स्वस्थ विचार आश्रम आने से पहले आपको कुछ नियम हैं जिनका पालन करना बहुत ज़रूरी है। यानी रोगी का बारह घंटे पेट खाली होना चाहिए और समय से आए, बुधवार के दिन नहीं आना होता है क्योंकि छुट्टी होती है। और ऐसी ही छोटी-छोटी जानकारियां हैं जिनको आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है और इन सभी जानकारियों को आप प्राप्त कर सकते हैं हेल्पलाइन नंबर्स पर कॉल करके। सुबह दस बजे से शाम पाँच बजे के बीच में आप कॉल करें। और दर्शकों, यदि आप इस कार्यक्रम में अभी जुड़ना चाहते हैं तो बिल्कुल भी देर ना करें, फ़ोन उठाएं, हमें कॉल करें या आप हमें व्हाट्सएप के ज़रिए संदेश भेज सकते हैं। फिलहाल आगे बढ़ते हैं कार्यक्रम में और व्हाट्सएप मैसेजेस जो हमें दर्शकों ने भेजे हुए हैं हम उन पर भी चर्चा कर लेते हैं। गुरुजी, पहला व्हाट्सएप मैसेज हम ले रहे हैं दीपांकर जी हैं, अलवर से बात कर रहे हैं और धन्यवाद भी देते हैं। हालांकि ये बता रहे हैं इन्होंने एक साल पहले स्वस्थ विचार आश्रम से उपचार किया था, हार्निया की समस्या थी। फिलहाल इनकी समस्या बिल्कुल ठीक है, इन्होंने चेक भी करा लिया है, सब ठीक है। इनको बस इस बात की आशंका है और ये सलाह लेना चाहते हैं कि क्या मैं कुछ दवाइयाँ या कुछ ऐसी चीज़ जो आप बताएं जिसको मैं कंटिन्यू करूं और ये रोग दोबारा मेरे को ना हो।
देखिए, हर्निया का मुख्य कारण होता है सुबह खाली पेट पानी पीना।
जी।
खाली पेट पानी कभी ना पिए। खाना खाते समय दो गिलास गर्म पानी लहसुन प्याज अदरक का रस मिला के पीते हैं तो सुबह चार बजे ऐसे अलार्म लगता है जैसे घड़ी में लगता है, पेट साफ हो जाता है। पेट साफ हो जाए आपको कोई रोग होता नहीं। सुबह खाली पेट जब पानी पीते हैं उसका प्रेशर जहाँ पे आंत पे ज़्यादा पड़ता है और पेट साफ नहीं होता वहाँ से जाली फट जाती है, आंत बाहर हो जाती है और उसी से फिर तकलीफ दिन दुगने रातें चौगुनी बढ़ती है। अब मैंने दवाइयाँ जो आपको दी थी या लेप करने के लिए दवाई दी थी, उससे आपको लाभ हुआ, वो आपका भाग है। क्योंकि मैं किसी भी चीज़ की चीर फाड़ नहीं करता, बिना चीर फाड़ से हर एक रोग को समाप्त करता हूँ। रही आपकी खान पान की बात, तो आपकी तकसीर का मुझे पता नहीं है कि आपकी वायु पे या पित्त पे या कफ पे है, तो एक बार आके नाड़ी परीक्षण करवाना, यदि ज़रूरत होगी दवाई की तो दवाई दे दूँगा, नहीं तो आपको बता देना कि आपने ये चीज़ इस मौसम पे ऐसे खानी है, चीज़ ऐसे खानी है, फिर आपको ज़िंदगी में कभी किसी डॉक्टर हकीम के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
फिर आगे बढ़ते हैं कार्यक्रम में। और दर्शकों, यदि आपके पास भी कोई सवाल है या आपके जहन में कोई प्रश्न ऐसा है जो आपके शारीरिक कष्टों से उत्पन्न हो रहा है तो आप बिल्कुल भी परेशान ना हो, इस कार्यक्रम में आप जुड़ सकते हैं। फ़ोन उठाएं, हमें कॉल करें या आप हमें व्हाट्सएप के जरिए संदेश भेज सकते हैं। फिलहाल आगे बढ़ते हैं, एक और दर्शक हैं लाइन पर, बात करते हैं। हेलो।
हेलो,
नमस्कार,
नमस्कार।
क्या शुभ नाम है आपका?
सुरेंद्र विश्वकर्मा नाम है मेरा सर।
सुरेंद्र जी, कहाँ से बात कर रहे हैं आप?
हम जो है बनारस जिला से बोल रहे हैं सर।
जी, सवाल पूछें अपना, गुरुजी सुन रहे हैं आपको, बताइए।
सवाल यही है कि हमको शुगर शुगर की वजह से इस समय जो है डायबिटीज रेटिनोपैथी हो गई, ट्रीटमेंट चल रहा है लेकिन कोई रिस्पांस नहीं मिल रहा है।
जी।
देखिए, आज पूरे संसार में हर एक रोग का बिजनेस है, दवाइयों से रोग दबाया जाता है, रोग कटता नहीं। और शुगर होती है लीवर की खराबी से, जब लीवर पचाएगा नहीं तो पैंक्रियास इंसुलिन कहाँ से बनाएगी? जब खाया पिया पेट में सड़ता है तो इससे कब्ज होती है और शुगर दिन दुगने रातें चौगुनी बढ़ती है। मैं कोई भी उपचार या कोई भी दवाई जो है टीवी के माध्यम से नहीं बेचता हूँ।
मैं नाड़ी वैद्य हूँ, मुझे दस हज़ार जड़ी बूटियों की पहचान है जिनसे मैं उपचार करता हूँ। यदि आप अपनी रोग से मुक्ति पानी है तो आप बुधवार छोड़कर गुरुवार से लेकर मंगलवार के बीच में मेरे आश्रम में आइए। जिस दिन आश्रम में आना उस दिन रात्रि दस बजे तक खा पी के दातन कूड़ा करके बड़ी इलायची मुंह में रख के चूसते रहना। सुबह नौ से दस के अंदर अपना नामकरण कराना। दस से बारह में नाड़ी परीक्षण करूँगा। नाड़ी परीक्षण में पैर के तलुए से सिर के बाल तक की MRI, CT scan, x-ray, ultrasound, ECG, sonography सब कुछ पाँच सेकंड में हो जाएगा। उसमें जो भी कमियां शरीर के अंदर पाई जाएंगे सब दवाइयाँ दी जाएंगी। दवाइयाँ खाने की हैं, दवाइयाँ पीने की हैं, मालिश करने के तेल हैं, आँख में, नाक में, कान में डालने की दवाइयाँ, जहाँ जहाँ उसका साइड इफेक्ट रहा है वो सब दवाइयाँ इकट्ठी चलेंगी। यदि दवाई आप नियम से लेंगे, परहेज करेंगे, जिस दिन आएंगे उस दिन तो आपको 10 से 15 परसेंट आराम मिलेगा। पंद्रह दिन में आपको 60 से 70 परसेंट आराम मिलेगा। एक महीने में शुगर नब्बे एक सौ चालीस हमें चाहिए वो ही रहेगी, न इससे कम होगी न इससे फालतू। परंतु होगा तभी जब आप नाड़ी परीक्षण कराएंगे और दवाई लेंगे।
बिल्कुल, इस रोग से जिससे आप पीड़ित हैं, इससे आप बिल्कुल अपने आप को स्वस्थ कर सकते हैं, रोग मुक्त हो सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको स्वस्थ विचार आश्रम आना है। और दर्शकों, स्वस्थ विचार आश्रम की विशेषता भी यही है कि यहाँ पर आने के बाद आपको कुछ भी स्वयं से बयां करने की आवश्यकता नहीं है। नाड़ी परीक्षण के माध्यम से ही गुरुजी आपको तुरंत ये बताते हैं कि आपके शरीर में कौन-कौन सी समस्या कितने समय से है और उसका वास्तविक कारण क्या है, जिसके एवज में आपको उपचार दिया जाता है, जिससे आप अपने रोग को जड़ से समाप्त कर पाते हैं। बस कुछ नियम शर्तें भी आपको बताई जाती हैं कि आप अपने रोग को ठीक करने के लिए औषधियों का नियमित सेवन करें, नियम परहेज जो आपको बताए जाएंगे उनका पालन करें, यही करके आप अपने रोग को जड़ से समाप्त कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की अधिक जानकारी के लिए आप हेल्पलाइन नंबर्स पर कॉल भी कर सकते हैं। और हमारे इन कार्यक्रमों में जो नुस्खे, जो उपचार आपको बताए जाते हैं, इनको आप अपने सरल सुविधाजनक समय पर पढ़ना भी चाहते हैं तो स्वस्थ विचार पुस्तकों के जरिए पढ़ सकते हैं। इन पुस्तकों को भी आप ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं या हेल्पलाइन नंबर्स पर कॉल करके भी मंगवा सकते हैं। फिलहाल कार्यक्रम में वक्त इशारा कर रहा है विराम देने का। गुरुजी, आपने अपना कीमती मार्गदर्शन दिया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। दर्शकों, आज के इस विशेष कार्यक्रम में बस इतना ही। आप सभी लोग स्वस्थ रहें, निरोगी रहें, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हम आपसे लेंगे इजाज़त। अगले अंक में आपसे फिर होगी मुलाकात एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए आज्ञा। नमस्कार।